हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारे नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं CP OUT के बारे में, जो कि हम अपने पशुओं को देते हैं, कब देते हैं, किस रोग में देते हैं, क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, एमआरपी क्या है, डोज क्या है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। उससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं एनिमल से रिलेटेड वीडियो आप सबके लिए हमेशा लाता रहता हूं। तो दोस्तों जो CP OUT हो होती है, हम उसे अपने पशुओं में यूरिन के रिलेटेड समस्या के लिए देते हैं। अगर हमारे गाय, भैंस, भेड़, बकरियों में पेशाब रुक जाता है तब हम अपने पशुओं को CP OUT देते हैं। दोस्तों मुख्य रूप से पेशाब का रुकना बकरों में काफ़ी अधिक माना जाता है, क्योंकि जो बकरे का यूरिन ब्लैडर होता है, यानी पेशाब की जो थैली होती है, उसमें पथरी हो जाता है, जिसके कारण बकरे पेशाब करने में बहुत ही ज़्यादा परेशानी होती है, या थोड़ा-थोड़ा पेशाब करते हैं, पेशाब रुक रुक के होता है, पेशाब में कंकड़ आते हैं। अगर इस प्रकार से आपके भी पशुओं में समस्या आ रही है, चाहे गाय हो, चाहे भेड़ हो, चाहे भैंस हो, चाहे बकरियां हो, किसी भी प्रकार की जानवर है, अगर आपको लगता है इनका पेशाब नहीं सही से हो रहा है, तब हम अपने पशुओं को CP OUT का प्रयोग कराते हैं। तो दोस्तों CP OUT हमें अपने पशुओं को देना कैसे है और कितने बार दिन में देना है। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने पशुओं को पाँच एम एल दी दोस्तों अगर बड़ी पशु है तो आप इसे पाँच एम एल दे सकते हो। अगर छोटी जानवर है जैसे गाय, जैसे कि बकरियां या भेड़, तो हम दो से तीन एम एल भी इनको दे सकते हैं। और दिन में चार बार देना है, यानी फोर टाइम आपको इसे अपने जो पशुओं को देना हो, चाहे बकरा हो, चाहे गाय हो, चाहे भैंस हो, आपको फोर टाइम आपको इनको CP OUT को देना होगा। अगर हम दोस्तों बात करें इस CP OUT की एमआरपी की, इसकी एमआरपी कितना होता है, सबसे पहले आप यह जान जाओ। दोस्तों अगर हम बात करेंगे सीपी की एमआरपी की, तो एक सौ पैंसठ रुपये इसका मार्केट चार्ज है। साथ ही साथ आपको 120 से 130 रुपये तक आपको यह मेडिकल पर उपलब्ध हो जाता है। साथ ही साथ जो यह साठ एम एल का पैक आता है, यानी आप अपने एक बकरे का पूरा डोज आपका साठ एम एल होता है, आपको अपने एक बकरे को साठ एम एल तक इस दवा को पिलानी पड़ेगी। उसके बाद आपको यूरिन से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या कभी भी आपके पशुओं में नहीं आएगी, किसी भी प्रकार की समस्या यूरिन से संबंधित। साथ ही साथ अगर हमको अपने भेड़ या जैसे कि बड़े पशु को देना है, जैसे गाय या भैंस को देना है, तब हम इनको दिन में छः से सात बार भी दे सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इनका यूरिन जो है वो काफ़ी हार्ड होता है, रुकने के बाद बहुत ही प्रॉब्लम होती है इनको, चारे पानी छोड़ देते हैं, खाना पीना सब बंद कर देते हैं, बहुत ही ज़्यादा समस्या होने लगती है। तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। हमारे।